जय हिंद, एक बार फिर से स्वागत है नए वीडियो पे। जितने भी कैंडिडेट डिग्री पार्ट थ्री के रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं और जिनका प्रैक्टिकल एग्जाम छूट गया है, तो देखिए आप लोगों के लिए विशेष तिथि जारी किया गया है यूनिवर्सिटी के द्वारा। इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताऊंगा कि आप लोगों को प्रैक्टिकल एग्जाम कब से कब तक और कहां देने के लिए जानी है। मिथिला विश्वविद्यालय के अंतर्गत चार डिस्ट्रिक्ट आते हैं, दरभंगा, मधुबनी, बेगूसराय, समस्तीपुर। चारों डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को अलग-अलग कॉलेज में प्रैक्टिकल एग्जाम नहीं होंगे, एक ही कॉलेज निर्धारित किए जाएंगे चारों डिस्ट्रिक्ट मिला करके चार कॉलेज में। और मैं बताऊंगा कि किसको कहां जाना है, तो वीडियो को शुरू से तक देखिएगा। ये वाला नोटिफिकेशन देख सकते हैं आप लोग, विश्वविद्यालय के द्वारा जारी किया गया है। तो मैं इस इन्फॉर्मेशन को कंटिन्यू रखता हूं और जानकारी दे देता हूं कि कब तक आप लोगों को प्रैक्टिकल एग्जाम देने के लिए जाना है, छूट गया है तो, और रिजल्ट कब आएंगे इसको लेकर के मैंने अपडेट दे दिए हैं, ठीक है। तो अभी कॉपी का मूल्यांकन ही के लिए गया है, तो मूल्यांकन के लिए गया है, मूल्यांकन हो जाएंगे तो फिर मैं आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे दूंगा कि मूल्यांकन हो गया है, इसके बाद रिजल्ट कब आएंगे तो वो ठीक है। तो चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पे आप लोग डेट भी देख रहे होंगे, विश्वविद्यालय के द्वारा जारी किया गया नोटिस है और कब जारी किया गया है, सोलह पाँच दो हज़ार चौबीस को, ठीक है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि तृतीय खंड प्रतिष्ठा या सामान्य परीक्षा 2024 की विशेष प्रायोगिक मौखिक या मतबंध परीक्षा, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों को बता दूं कि परीक्षा देने के लिए आपके जो डेट निर्धारित किए गए हैं वो बाईस पाँच दो हज़ार चौबीस से चौबीस पाँच दो हज़ार चौबीस के बीच है, ठीक है। सॉरी, बाईस पाँच दो हज़ार चौबीस और चौबीस पाँच दो हज़ार चौबीस दो दिन आप लोगों को प्रैक्टिकल एग्जाम की तिथि दी गई है और निम्न केंद्र के अनुसार होंगे। देखिए जैसे M L S M college Darbhanga में जो केंद्र है तो वो उसमें कौन-कौन से कैंडिडेट जाएंगे परीक्षा देने के लिए जिनका प्रैक्टिकल एग्जाम छूट गया होगा। तो दरभंगा जिला के अंतर्गत जितने भी स्टूडेंट होंगे ना वो जाएंगे L S M को sorry M L S M college में, ठीक है। और विषय यहाँ पे देख लीजिएगा पहले कि सभी विज्ञान विषय अर्थात जो साइंस वाले कैंडिडेट हैं वो सभी अपना प्रैक्टिकल एग्जाम देने के लिए M L S M college जाएंगे। इसके बाद समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, भूगोल एवं प्राचीन इतिहास, गृह विज्ञान, संगीत एवं नाट्य शास्त्र, तो इसके लिए आप लोगों को जाना पड़ेगा, ठीक है। वहीं J M D P L M college Madhubani, ठीक है, इसमें जो है सभी विज्ञान विषय के कैंडिडेट को जाना पड़ेगा, ये महिला कॉलेज है। और इसके बाद जो है यहाँ पे जितने भी कैंडिडेट है वो जाएंगे, ठीक है। ये नहीं समझना कि महिला को ही जाना है।
सभी को जाना पड़ेगा इसी कॉलेज में प्रैक्टिकल एग्जाम देने के लिए, मधुबनी जिला के अंतर्गत वाले candidate. R N A R college Samastipur में सभी विज्ञान विषय मनोविज्ञान देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे है समस्तीपुर कैंडिडेट और अपना सब्जेक्ट यहाँ पे देख लीजिएगा। बेगूसराय वाला कैंडिडेट यहाँ पे सेंटर जी डी कॉलेज में किसका किसका है यहाँ पे देख लीजिएगा। ए के एम कॉलेज वाला बेगूसराय वाला कैंडिडेट यहाँ पे देख लीजिएगा। तो अपने सब्जेक्ट के हिसाब से आप लोग प्रैक्टिकल देने के लिए जाइएगा। एक चीज़ और, प्रैक्टिकल देने के लिए जाइएगा तो आपसे पैसा भी लिया जाएगा, ठीक है, और एक सौ दो सौ नहीं पूरे पाँच सौ लिया जाएगा। ये विलंब शुल्क, विशेष विलंब शुल्क के आधार पर लिए जाएंगे, तो इसीलिए आप लोगों को पाँच सौ रुपया लेगा ही लेगा, ये आप याद रखेंगे। और जो चीज़ बताया गया है आप लोग यहाँ पे इसे फॉलो करेंगे। तो वीडियो कैसा लगा मुझे बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।